हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अरुण कुमार। एक बार फिर से nid study YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग semester two A C C E V S environment science या पर्यावरण अध्ययन का Question देखने वाले हैं। यह Question VBU semester 2 में सेशन 2021 से 24 वालों में पूछा गया था, ठीक है। लेकिन यदि आप किसी दूसरे यूनिवर्सिटी से भी हैं तो भी आपके लिए Question बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि लगभग सभी यूनिवर्सिटी में सेम सिलेबस रहता है। तो चलते हैं हम लोग जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सेशन 2021 से 24 है, मतलब यह Question इसी साल 2022 में पूछा गया था। आगे है फुल मार्क्स, इसमें फुल मार्क्स 50 होता है, लेकिन Question 40 मार्क्स का पूछा जाता है और 10 मार्क्स
कॉलेज की तरफ से इंटरनल दिया जाता है।
ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं टाइम, टाइम 1 आवर्स 30 मिनट होता है, मतलब 1.5 घंटा का टाइम दिया जाता है। आगे हम लोग देखते हैं, आगे है candidates are required to give their answer in their own words as far as practicable, परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दें। Their figures in the margin indicate full marks, इसका मतलब हुआ कि जो इसका फुल मार्क्स है वह उपयोग में, अ, दर्शाया गया है, ठीक है। हम लोग देख सकते हैं ऊपर में फुल मार्क्स 40 है। आगे है आंसर ऑल क्वेश्चंस, सभी प्रश्नों का उत्तर दें। इसके बाद है the questions are of equal value, सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। आगे है select correct answer of each question, प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर चुने। तो हमें प्रत्येक प्रश्न का सही उत्तर चुनना है। तो चलते हैं हम लोग प्रश्न की ओर। एक नंबर का प्रश्न है टांसले इज फेमस, टांसले प्रसिद्ध है। तो टांसले किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1 पारिस्थितिक विद। जो टांसले थे वे थे एक इकोलॉजिस्ट, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इकोलॉजिस्ट, पारिस्थितिक विद। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है where Kaziranga national park is situated, Kaziranga national park कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी असम में। काजीरंगा नेशनल पार्क असम में स्थित है और एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। तो आप इसे भी याद करके रख लीजिए। चलते हैं हम लोग 3 नंबर प्रश्न की ओर। 3 नंबर का प्रश्न है in India first CNG based vehicle started in, Bharat में सर्वप्रथम सीएनजी आधारित वाहनों का परिचालन कहाँ हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दिल्ली में। तो चलते हैं अब हम लोग 4 नंबर प्रश्न की ओर। 4 नंबर का प्रश्न है हमारा cryopreservation is an example of, cryopreservation किसका उदाहरण है? तो पहला है गैर स्थानिक संरक्षण, दूसरा है यथास्थान संरक्षण, तीसरा है ए और बी दोनों, और चौथा है इसमें से कोई नहीं। तो जो इसका आंसर होगा वह होगा option number C both A and B दोनों। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला Question है हमारा which plant is known as terror of Bengal, किस पादप को बंगाल का आतंक कहा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इकोर्निया, जलकुंभी को बंगाल का आतंक कहा गया है, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। 6 नंबर का हमारा प्रश्न है state flower of Jharkhand is, Jharkhand का राजकीय फूल है।
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बूटी, पलाश, ठीक है। तो जो झारखंड का राजकीय फूल है वह है पलाश। तो चलते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे इज, विश्व पर्यावरण दिवस है। तो विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 5 जून को। तो चलते हम लोग 8 नंबर प्रश्न की ओर। 8 नंबर का प्रश्न है हमारा water act was introduced in, जल अधिनियम कब लागू किया गया? तो जो जल अधिनियम लागू किया गया था वह लागू किया गया था 1974 को, ठीक है, लेकिन यहाँ 1974 नहीं दिया हुआ, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1975 को। तो चलते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा which of the following is secondary pollutant, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C pen, pen द्वितीयक प्रदूषक है। तो आप इसे नोट कर लीजिए। चलते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है पेडोलॉजी रिफर्स टू, भूतत्व किसके अध्ययन से संदर्भित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सोयल, मृदा से, ठीक है। तो जो पेडोलॉजी है उसमें मृदा का अध्ययन किया जाता है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा ozone present in stratosphere filter out which rays, समताप मंडल में मौजूद ओजोन किस किरणों को छानता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पराबैंगनी किरणों को, अल्ट्रावायलेट रेज को, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हम लोग देख सकते हैं। अगला प्रश्न है sound above what level is considered hazardous noise, कितने स्तर के ऊपर ध्वनि हानिकारक शोर है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एबव 80 डेसिबल। यहाँ डीबी का मतलब डेसिबल है, ठीक है, तो 80 डेसिबल के ऊपर सभी हानिकारक शोर है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है primary consumer is an ecosystem are, पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उपभोक्ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शाकाहारी। जितने भी शाकाहारी जानवर होते हैं वे सभी पारिस्थितिक तंत्र में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है pyramid of energy is, pyramid की ऊर्जा है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B always upright, हमेशा सीधा। पिरामिड की ऊर्जा हमेशा सीधा होती है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है Kanha national park is famous for, Kanha national park किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बाघ के लिए। कान्हा नेशनल पार्क बाघ के लिए प्रसिद्ध है और यह मध्य प्रदेश में है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हम लोग देख सकते हैं। अगला प्रश्न है first national park in India is, Bharat का पहला नेशनल पार्क है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक जिम कार्बेट। ये भारत का पहला नेशनल पार्क है, ठीक है, और यह उत्तराखंड में स्थित है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है which of the following is biodegradable waste, निम्नलिखित में से कौन सा बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट है? बायोडिग्रेडेबल का अर्थ होता है जैविक अपशिष्ट। तो इसमें से कौन सा जैविक अपशिष्ट है? तो प्लास्टिक तो नहीं है, डीडीपी भी नहीं है, नायलॉन भी नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ऊन। ऊन बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट है, यानी जैविक अपशिष्ट है, जीवों से उत्पन्न होता है ऊन, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है Headquarter of biodiversity international is located at, जैव विविधता अंतर्राष्ट्रीय का मुख्यालय स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रोम में। जैव विविधता अंतर्राष्ट्रीय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? रोम में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है which is Jharkhand state animal, Jharkhand का राजकीय पशु कौन है? तो इसमें पहला दिया हुआ है बाघ, दूसरा मगरमच्छ, तीसरा हिरण और चौथा गेंडा। तो यह जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन गलत दिया हुआ है। झारखंड का राजकीय पशु हाथी है और ऑप्शन में कहीं भी हाथी नहीं है, तो यह क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वह गलत दिया हुआ है। आप इसे याद करके रख लीजिए कि झारखंड का राजकीय पशु हाथी होता है। चलते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है first earth conference was held in, पहला पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ब्राजील में। तीन जून उन्नीस सौ बानवे को ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ब्राजील। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है renewable source of energy is, नवीकरण ऊर्जा संसाधन है। तो पहला में है कोयला, कोयला अनवीकरण ऊर्जा संसाधन है। बी नंबर में है लकड़ी, लकड़ी भी अनवीकरण ऊर्जा संसाधन है। सी नंबर में आणविक ऊर्जा, आणविक ऊर्जा भी है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पवन, पवन नवकरणीय ऊर्जा संसाधन है। तो चलते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है the main source of energy on earth is, पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सूर्य, सन जो है वह पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। आगे है the word ecology is coined by which scientist, ecology शब्द का प्रथम प्रयोग किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टांसले के द्वारा। टांसले के टांसले ने सर्वप्रथम इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है the word environment is derived from which language, environment शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फ्रेंच भाषा से। यदि यहाँ पूछा जाता कि पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है तो इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी संस्कृत से, ठीक है। तो यहाँ पूछ रहा है इन्वायरमेंट शब्द की उत्पत्ति, या यानी कि इंग्लिश में पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फ्रेंच भाषा से। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है विच ऑन इज हर्बीवोर, इसमें कौन शाकाहारी है? तो ए नंबर में है बिल्ली, तो बिल्ली मा, मांस मछली खाती है, ये नहीं होगा। बी नंबर में है सांप, तो सांप कभी मेढक को खा जाता है, यह भी शाकाहारी नहीं है। सी नंबर में है चूहा, तो चूहा चूहा शाकाहारी है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चूहा। चूहा धान उनको अपने बिल में घुसाता है, हम लोग जानते हैं शाकाहारी है। डी नंबर में कौवा, तो कौवा वैसे मांस मछली रोटी वोटी सब भी खाता है, तो यह नहीं होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चूहा। चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है where is coniferous forest is found, शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A cold region में, ठंडे प्रदेशों में। जो शंकुधारी वन पाए जाते हैं वह शीतोष्ण या ठंडे प्रदेशों में पाए जाते हैं। भारत में यह हिमालय क्षेत्र में पाया जाता है, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में पाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A cold region. अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है Maithon dam is situated on which river, Maithon बांध किस नदी पर अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बराकर। मैथन बांध बराकर नदी पर अवस्थित है और यह धनबाद में है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन है where can rich biodiversity be found, कहाँ पर समृद्ध जैव विविधता मिल सकती है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वन में, वन में जैव समृद्ध विविधता मिल सकती है। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है which one is the most dangerous environmental problem, सबसे घातक पर्यावरण समस्या क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वायु प्रदूषण, एयर पोल्यूशन सबसे घातक पर्यावरण समस्या है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वायु प्रदूषण। अगला प्रश्न है हमारा acid rain is caused by, अम्ल वर्षा के कारक हैं। तो अम्ल वर्षा के कौन से कारक हैं वही हमें बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B sulphur dioxide एवं नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये दोनों के कारण अम्ल वर्षा होता है। ठीक है, तो आप इसे नोट कर लीजिए। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर हम लोग। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है smog is a mixture of, धुंध मिश्रण होता है। तो धुंध किसका मिश्रण होता है वही हमें बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए धुआं और कुहासा का, धुंध मिश्रण होता है धुआं और कुहासा का। तो आप इसे नोट कर लीजिए। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है disease caused by mercury poisoning in Japan is, Japan में पारा के कारण होने वाला रोग है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मिनीमाता, मिनीमाता रोग पारा या मर्क्यूरी के कारण होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो आप इसे नोट कर लीजिए। चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है Bhopal gas tragedy is caused due to leakage of, Bhopal में गैस त्रासदी किस गैस के रिसाव के कारण हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B methyl isocyanate. तो आप इसे नोट कर लीजिए। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है who is the pioneer of Chipko movement, Chipko आंदोलन के प्रणेता कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Sundarlal Bahuguna. Chipko आंदोलन उत्तराखंड के चमोली जिले में हुआ था और इसके प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे। ठीक है, तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है which of the following is a component of environment, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण का अंग है? ए नंबर में है वायु, बी नंबर में है जल, सी नंबर में है प्रकाश और डी नंबर में है ए सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ए सभी। वायु, जल, प्रकाश ये तीनों पर्यावरण के अंग है।
अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है व्हाट इज सेंचुरी, अभ्यारण्य क्या होता है? ए नंबर में है जंगल, बी नंबर में है चिड़ियाघर, सी नंबर में है गुफा और डी नंबर में है सुरक्षित क्षेत्र। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सुरक्षित क्षेत्र, प्रोटेक्टेड एरिया। तो चलते हुए हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है who does national park notify in India, Bharat में राष्ट्रीय उद्यान को नोटिफाई किया। तो भारत में किसने राष्ट्रीय उद्यान को नोटिफाई किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, state government, राज्य सरकार ने। ठीक है, तो आप इसे नोट कर लीजिए। अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है which one is responsible for climate change, जलवायु परिवर्तन के लिए कौन जिम्मेदार है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, global warming, वैश्विक तापन जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है 22 May is celebrated as a day of, 22 मई को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जैव विविधता के रूप में मनाया जाता है। 22 मई को जैव विविधता के रूप में मनाया जाता है। आखिरी और अंतिम प्रश्न है when forest conservation act was enacted, कब वन संरक्षण अधिनियम लागू किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, 1980 को। 25 अक्टूबर 1980 को वन संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था। तो आप इन सारे प्रश्नों को नोट करके रख लीजिए। एग्जाम में एकदम पक्का 10 से 15 क्वेश्चन यही सारे क्वेश्चन से आपका एग्जाम में भिड़ जाएगा। ठीक है, तो आप इसे नोट कर लीजिए। बाकी सारे क्वेश्चन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपको वहाँ बहुत सारे evs के क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।